तो आज हम आपका हिंदी व्याकरण में पाठ ते, तेरह अशुद्धि शोधन पढ़ेंगे है ना? तो अशुद्धि शोधन में क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं कई बार वाक्यों को लिखते समय या बोलते समय है ना? मतलब शब्दों को लिखते या बोलते समय हम अक्सर क्या करते हैं कई प्रकार की अशुद्धियाँ कर देते हैं है ना? और जब क्या होता है अशुद्धियाँ जब लिखते हैं हम या उनको तो अशुद्धि होने का कारण क्या होता है जब हम उनका उच्चारण क्या करते हैं गलत करते हैं जिसकी वजह से हमारा क्या होता है लिखते समय हम उन शब्दों को वाक्यों या शब्दों को गलत लिखते हैं, ठीक है? और हम, आपको पता है कि हमारा देश क्या है विभिन्न प्रकार का प्रांतीय देश है है ना? इसमें विभिन्न प्रांतों के हमारे लोग रहते हैं जहाँ अलग अलग प्रकार की हम भाषाएँ बोलियाँ का प्रयोग करते हैं है ना? जिसके कारण क्या होता है उच्चारण में जो क्षेत्रीयता का जो है प्रभाव उनमें आने लगता है, ठीक है? तो जैसे कि मैंने आपको बोला कि पंजाबी लोग अधिकांशतः बोलते समय क्या करते हैं स्वर युक्त व्यंजन या स्वर रहित बोलते हैं। तो कभी स्वर स्वर रहित व्यंजन को स्वर युक्त बोलते हैं है ना? तो कई बार ऐसा होता है जैसे कि आपका लो कोई भी शब्द लो आत्मग्लानि। तो आत्मग्लानि को क्या लेते हैं वो? आत्मग्लानि बोलते हैं ना इस तरह से है ना? या फिर आपका तिलक को बोलते हैं तिलक है ना? तो एक तो क्या करते हैं स्वर रहित बोलते हैं कभी स्वर सहित बोल देते हैं। तो इस तरह का जो शब्द होते हैं तो उसके वजह से होता है। कई बार आपने देखा होगा कि बंगाली लोगों को आपने सुना होगा वो औ लगाते हैं है ना? जैसे रसगुल्ला है तो रसगुल्ला नहीं बोलते बल्कि क्या बोलते हैं रसोगुल्ला बोलते हैं ना उस तरह से। जल को क्या बोलेंगे जल नहीं बोलेंगे बल्कि उसमें भी औ लगाएँगे जौल इस तरह की आवाज़ उनकी आती है। सुना ना आपने? और हम लोगों के उत्तराखंड में जो है श स के लिए स का प्रयोग करते हैं छोटे वाले स का प्रयोग कर देते हैं है ना? जैसे शशि का शशि बोलते हैं हम लोग है ना? बारिश को बारिश बोलते हैं। तो इस तरह के शब्दों का हम लोग अधिकतर प्रयोग करते हैं आपके घर में भी। तो जिसकी वजह से क्या होता है हम लोग लिखते समय उच्चारण का जब उच्चारण गलत करते हैं तो हम लिखते भी गलत है है ना? तो ऐसे ही दक्षिण जैसे दक्षिण भारत के लोग हो गए या आपके नेपाली लोग हो गए ये जो इस तरह के जो होते हैं तो ये लिंग संबंधी गलती करते हैं है ना? जैसे मैंने खाना खाया तो खाया की जगह खाई लड़की को बोलना है तो मैंने अभी खाना खाई है ना? इस तरह के शब्दों का प्रयोग करते हैं ना? तो इसी वजह से आपका क्या होता है ये अनेक प्रकार की अशुद्धियाँ देखने को मिलती हैं। अब हम अशुद्ध शब्दों को शुद्ध करके लिखेंगे। अब मैंने लिखा है यहाँ पे भगीरथ है ना? तो भगीरथ का क्या होगा बताओ? क्या होता है? भागीरथ। क्या होता है? भागीरथ, इस तरह से लिखते हैं है ना? आगे समझ में। फिर आपका है रोशनी, रोशनी है ना? रोशनी, तो ये क्या होगा आपका? रोशनी, श आएगा, बड़ा वाला श, तो रोशनी, ठीक है, इस तरह से। फिर चलाक, चलाक, चलाक नहीं होता, चालाक होता है है ना? तो अ की मात्रा चालाक, इस तरह से हम लिखते हैं इसको। कवि, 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 कवि नहीं है, कवि होता है है ना? छोटी की मात्रा आती है कवि।
इस तरह से। चाँद, चाँद होता है है ना? क्या आता है इसमें? चंद्रबिंदी आती है, जिसमें क्या होता है, मुँह से और नाक से हवा बाहर आती है है ना? तो चाँद, इस तरह से, है ना? फिर आपका है इसमें आशीर्वाद, ठीक है? इसको कैसे लिखेंगे? आशी, क्या है ये? आशीर्वाद। आशीर्वाद क्या होता है? आशीर्वाद नहीं होता, आशीर्वाद होता है। आ सी आशीर्वाद, वाद, द इसके डंडे के ऊपर आती है मात्रा, ऐसे लिखते हैं इसको, ठीक है? आशीर्वाद नहीं होता, आशीर्वाद होता है, ठीक है? आगे समझ में फिर मैं नहीं होता, मैं होता है, मैं, बिंदी आती है, नाक से हवा आ रही है ना, तो यहाँ पे बिंदी आती है। अपने लिए जो मैं का प्रयोग करते हैं, बहुत से बच्चे बिंदी भी नहीं लगाते, तो मैं तो मैं होता है, आप में यहाँ पे बिंदी जरूर लगानी होती है। फिर आपका है इसमें दीपक, है ना? दीपक नहीं बल्कि क्या होता है, दीपक, इस तरह से, है ना, है ना। आपका इसमें सैनिक लिखा है, सैनिक नहीं होता बल्कि आई की मात्रा आती है तो सैनिक होता है, ठीक है, इस तरह से लिखते हैं इसको। फिर आपका बीमार नहीं होता, बीमार नहीं होता, बीमार होता है, बड़ी की मात्रा आती है, बीमार, ठीक है। फिर आपका इसमें है ना, ये कौवा नहीं होता बल्कि क्या होता है, कौवा, औ की मात्रा ऐसा होता है, है ना। फिर आपका इसमें आएगा आपका, है ना, चिड़िया नहीं होता बल्कि चिड़िया होता है, चिड़िया, चिड़ी, बिंदी आती है यहाँ पे, या होता है, है ना, चिड़िया। फिर आपका किताब नहीं होता, किताब होता है, ठीक है। फिर आपका इसमें नयोता, नयोता नहीं होता बल्कि न्योता होता है, है ना, नयोता, नयोता नहीं होता बल्कि क्या आता है आपका स्वर रहित होता है, वो आधा ना होता है, है ना, तो न्योता होता है, ठीक है, इस तरह से। अरती नहीं होता बल्कि आ ती होता है, ठीक है, इस तरह से। वियोग नहीं होता बल्कि क्या होता है, वियोग, वह होता है। बहुत से बच्चे ब और व में अंतर नहीं करते, है ना, वियोग, ठीक है। फिर आपका इसमें आता है फिर आपका पूजनीय नहीं होता, पूजनीय होता है। क्या होता है, पूजनीय, सॉरी, ज न ए की मात्रा या, ठीक है, इसको रिपीट लिखती हूँ यहाँ पर, पूजनीय, ठीक है, इस तरह से लिखते हैं, पूजनीय, ठीक है। वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए, है ना। तो पुनः लिखना है आपको, तो इसमें लिखा है जंगल में शेर है, तो आपको क्या लिखना है इसको, जंगल में श, बड़ा श आएगा, शेर है, है ना, इस तरह से लिखना है। दूसरा वाक्य क्या था उसमें? पेड़ पर कलियां खिल रही हैं, तो आपका क्या आएगा? पेड़ पर, है ना। जब हम इसको बहुवचन बनाते हैं तो आ, छोटी की मात्रा आता है, कलियां, है ना, कलियां हो जाता है, कलियां खिल रही हैं, हैं, ठीक है। फिर आज मेरी परीक्षा है, आज मेरी, है ना, परीक्षा, परीक्षा होता है, बड़ी की मात्रा आती है, है ना, है। फिर आपका इसमें चौथा था आ, सूर्य पूरब पूरब से उगता है, तो आपका क्या आएगा? सूर्य, है ना, इसमें ये बड़े की मात्रा आएगी, पूरब से उगता है, ठीक है। फिर पांचवा इसमें कौआ बोल रहा है, कौआ, है ना, आई की मात्रा आएगी, बोल रहा है। फिर है दादाजी आया, है ना, तो इसमें क्या आएगा? दादाजी आए। जब बहुवचन होता है आपका, है ना, अपने से बड़ों को, हम जितने भी हमसे बड़े होते हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, बहुवचन में रखते हैं, तो दादाजी आए, ठीक है, ऐसे, ठीक है आपका। फिर है इसमें मैं खाया, मैं खाया नहीं बल्कि क्या होता है, मैंने खाया, है ना। फिर हमारी कक्षा में चालीस छात्र हैं। आपको देखने में ये सेंटेंस बिल्कुल सही लग रहा होगा, है ना, कि इसमें एक छोटी सी मिस्टेक है केवल। क्या है? हमारी कक्षा में चालीस चालीस छात्र है। क्या आएगा, कौन बताएगा? हाँ, इसमें बाकी सेंटेंस बिल्कुल सही है, केवल एक बिंदी का ये बहुवचन है, है ना। हमारी कक्षा में चालीस छात्र हैं, आपने एक बिंदी नहीं लगाई तो पूरा सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। आप इसको इस तरह से लिखेंगे। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग ना एक छोटी सी मिस्टेक की वजह से उसका मीनिंग बदल जाता है। मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि हमने लिखा अंबर, मैंने बोला अंबर, है ना? तो अंबर मैंने क्या होता है, कोई बताएगा मुझे? वस्त्र भी होता है, आकाश भी होता है, ठीक है। लेकिन उसने क्या करा, उसमें आ की मात्रा लगा दी, अंबार, है ना? तो क्या हो जाएगा, मतलब कि ढेर, है ना? फिर आपको मैंने बोला इसमें अरी, अरी, तो अरी बोला, है ना, अरी। तो ये अरी मैंने क्या होता है, शत्रु होता है, है ना? और यदि आपने इसको बड़ी की मात्रा लगा दी अरी, तो इसका मतलब क्या होगा, संबोधन, ठीक है। फिर मैंने बोला अवधि, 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 ठीक है। अवधि माने क्या होता है आपका, काल या समय होता है। यदि आपने इसमें बड़ी की मात्रा लगा दी, है ना, तो उससे उसका मीनिंग बदल जाएगा। ये क्या हो जाएगा, अव, अवधि मीन्स अवध की जो भाषा होती है उसको बोलती है अवधि, है ना। तो आपका इस तरह के जो शब्द होते हैं इससे क्या होता है, एक मात्रा की वजह से उसका पूरा मीनिंग, अर्थ बदल जाता है आपका, ठीक है। जैसे कि मैंने बोला पुर, पुर, है ना, तो पुर माने क्या होता है, नगर। लेकिन आपने क्या करा उसमें, उसमें बड़ी की मात्रा लगा दी, पूर कर दिया, तो पूर माने क्या होता है, बाढ़। देखो कितना मीनिंग बदल गया, केवल एक मात्रा की वजह से उसमें उसका अर्थ बदल जाता है, है ना। फिर मैंने बोला बाग, आपको बाग लिखना है, बाग, है ना। बाग माने तो सभी को पता होता है क्या होता है, क्या होता है बताओ, बगीचा होता है ना, क्या लिखते हैं उसको, बगीचा या उपवन, कुछ भी बोल सकते हैं। लेकिन आपने क्या करा, उच्चारण गलत सुना, है ना, और आपने लिखा बाघ, है ना, आपने क्या लिख दिया, बाघ। तो बाघ क्या होता है, एक जानवर होता है, है ना, आपको पता है बाघ, है ना, तो एक जानवर हो जाएगा। फिर इसी तरह से आपको मैंने बोला था कि आपको बोला मैंने भवन, ठीक है, भवन, भवन मैंने सभी को पता है क्या होता है, क्या होता है, महल, है ना, या घर जिसे भी बोल सकते हो। और आपने उसमें छोट उसकी छोटों की मात्रा लिख दी, है ना, तो वो क्या गया, भुवन। भुवन माने क्या हो जाता है, संसार, है ना। तो इस तरह से आपका दिन बोला मैंने, दिन, दिन माने आपका जो दिवस होता है, वार होता है, और आपने उसमें क्या लगा दिया, बड़ी की मात्रा लिख दी, है ना, तो क्या हो गया, दीन, दीन हो गया, है ना। तो ये क्या हो गया, ये माने गरीब। दिन माने आपका दिन जो वार होता है, दिवस जो होता है, और दीन मतलब आपका क्या होता है, इसका मतलब गरीब। केवल एक मात्रा की वजह से उसका अर्थ बदल जाता है। तो इसलिए आप जब पढ़ते हो तो आपको जो उच्चारण है उसका बिल्कुल सही होना चाहिए, है ना। और इसी वजह से क्या होता है, जब आप उच्चारण सही करोगे तो आप लिखोगे भी सही, ठीक है। आप जैसे मैंने बोला आपको एक शब्द और लेते हैं, पानी, लिखना था आपको पानी, है ना, पानी माने जल जो होता है, और आपने उसको क्या सुना, पानी, ठीक है, क्योंकि लैंग्वेज में भी इस तरह का आता है पानी, तो माने पानी माने हाथ होता है, कहाँ जल और कहाँ हाथ, ठीक है, इस तरह से। फिर आपका पवन हो गया, पवन मने क्या, कौन बताएगा मुझे? पवन मने वायु होती है, है ना। और आ की मात्रा लगा दी पावन, केवल उसकी वजह से पवित्र, पावन मने पवित्र। तो इस तरह से आपके जो शब्द होते हैं तो आपकी जो मात्राएं हैं उसकी वजह से उसका पूरा जो है मीनिंग, अर्थ बदल जाता है आपका। समझ में आ गया? जैसे आपका साला, ठीक है, साला, है ना, साला मीन्स पत्नी का जो भाई होता है उसे बोलते हैं साला, है ना। शाला, शा ला, और बड़ा शा लिखने से क्या हो जाएगा? घर या मकान, ठीक है। तो कितना मीनिंग आता है ये, तो क्या हो गया, पत्नी का जो भाई होता है साला उसे बोलते हैं, और शाला क्या हो जाएगा आपका? घर या मकान जो होता है उसको बोलते हैं, है ना। तो इसकी वजह से क्या होता है, आपके जो शब्द होते हैं इनका मीनिंग और अर्थ बदल जाता है। इसलिए जब आप पढ़ते हो तो इनका जो उच्चारण है आप पढ़ते समय इनका उच्चारण सही तरीके से करोगे आप, और आपकी जो एक्सरसाइज है आप उसको अपनी कॉपी में करना। धन्यवाद।